हेलो भाइयों, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका Loveintercity यूट्यूब चैनल में। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा सुपर डुपर ब्लॉकबस्टर होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट आज का वीडियो है। लाइफ में सबसे बड़ा अगर कोई डिसीजन होता है तो वो life partner चुनने का ही होता है। जरा सी गलती, एक चूक और ज़िंदगी भर आपको भुगतना पड़ सकता है। तो आज का वीडियो अगर आपने देख लिया तो आप life partner चुनते समय कोई भी गलती नहीं करोगे और अपने लिए सबसे बेस्ट, सबसे अच्छा और सबसे सच्चा life partner चुन पाओगे, जो सारी उम्र आपको प्यार करेगा, सारी उम्र आपको खुश रखेगा। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं एक कमेंट से। तो यहाँ पे कमेंट ये है, एक लड़की का है, एक गर्ल्स का है। तो यहाँ पे उनका नाम था, मैंने नाम जो है हाइड कर दिया, यहाँ से हटा दिया है। क्यों? क्योंकि आप लोग कमेंट में बोलते हो कि भाई प्लीज़ प्लीज़ मेरा नाम मत लेना वीडियो में। तो मैंने सोचा यार किसी का नाम मैं एक्सपोज करूंगा ही नहीं, ठीक है। तो आप लोग बिंदास होकर कमेंट कीजिए, किसी का नाम मैं एक्सपोज नहीं करूंगा। तो इनकी प्रॉब्लम ये है, इन्होंने लिखा है कि एक लड़का है जिसे मैं बहुत प्यार करती थी और उसने शादी करने का मेरे से वादा किया और फिर उसके बाद शादी करने का वादा किया तो मैंने क्या था कि उसका कॉल ज़्यादा रिस्पॉन्ड नहीं करती थी, मतलब मेरा अटैचमेंट कम था, उसका बहुत ज़्यादा था। फिर उसके बाद क्या हुआ, वो सडनली अचानक से चेंज हो गया और चला गया। फिर मैंने उसको वापस लाया, जब एहसास हुआ मेरे को, तो जब मैं उसको वापस लेके आई तो मैं अच्छे से बिहेव करने लगी, यानी कि मेरा रिस्पॉन्ड ज़्यादा होने लगा, मैं ज़्यादा अटैचमेंट रखने लगी, लेकिन उसने फिर कम कर दिया। वो अब ना तो कॉल करता है, ना ही टेक्स्ट करता है, अब शादी के लिए तो नाम ही नहीं लेता है, बोलता है जहाँ करनी है वहाँ करो, जहाँ जाना है वहाँ जाओ। अब तो उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है मैं हूँ या नहीं हूँ। तो इस तरीके से अब वो बिहेव कर रहा है, मुझे तो लग ही नहीं रहा है कि वो प्यार कर रहा है। तो भाई प्लीज़ बताओ मैं क्या करूँ, रिस्पॉन्ड करो। तो इन्होंने कमेंट किया, तो मैंने सोचा थोड़ी देर बाद रिस्पॉन्ड कर देंगे। तो ये बेचारी बोली, फिर बोली कि भाई अगर आपने मुझे रिप्लाई नहीं दिया ना तो मैं आपसे कभी भी हेल्प कमेंट नहीं करूंगी, आपसे हेल्प नहीं मांगूंगा, मेरा ट्रस्ट टूटेगा। तो सच में बड़ा, बड़ा बहुत बुरा लगा मेरे को कि किसी का ट्रस्ट टूट जाएगा, वो भी मतलब कि मेरा एक सब्सक्राइबर व्यूअर्स, तो बहुत बुरा लगा। आप लोग भाई हो मेरे, बहन हो आप लोग मेरी, ठीक है। तो मैं आप लोगों के साथ कभी ऐसा कर ही नहीं सकता, आप लोगों को भरोसा तोड़ने का तो कभी सोच ही नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे आज ये पिक करना पड़ा। तो सिस्टर आप डोंट वरी, आज आपके इस वीडियो को आपका भाई आज कवर कर रहा है और जिसके भी रेलेवेंट टॉपिक हो ये अपने ऊपर देख लीजिए, और सबके लिए तो रिलेवेंट है ही अगर आप अनमेरिड हो तो, ठीक है ना। यहाँ पे चलो मैं आज आपको बताऊंगा किन दो लोगों से आपको शादी करने से बचना है। इस टॉपिक का मैं एंड कर दूंगा आज, ठीक है। देखो सबसे पहली बात, ठीक है, आप ये समझ लो जिससे आप प्यार करना उससे आपको शादी नहीं करनी है। यहाँ पे समझना, यहाँ पे ये फैक्ट है, बहुत ही साइंटिफिक फैक्ट है। क्या है कि लाइफ में एक बात हमेशा याद रखना, बहुत ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, जिससे आप प्यार करना उससे शादी मत करना, जो आपसे प्यार करे उससे करना शादी, ठीक है। ये दो लाइनें हैं, बहुत खूबसूरत हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है life partner चुनते समय, क्योंकि देखो अरेंज मैरिज का जो ज़माना था वो अब जा रहा है, ठीक है। अब जो अगर हम कहें सेंचुरी शताब्दी जो है वो लव मैरिज की है, ठीक है। तो लव मैरिज करना ही इस समय के साथ चलना है।
तो लव मैरिज करते समय आपको सबसे बड़ी जो बात है ध्यान रखने वाली वो ये है कि आप जिससे प्यार कर रहे हो उससे मत शादी करना, जो आपसे करे उससे करना। यहाँ पे समझना क्या फैक्ट है, मैं क्या बता रहा हूँ। देखो जैसे कि अभी ये ये जो जिस लड़की ने कमेंट किया था, इनकी प्रॉब्लम यही थी कि वो लड़का इनसे प्यार कर ही नहीं रहा है कुल मिला के, मतलब कि वो शादी करना ही नहीं चाह रहा, क्योंकि उसने बोल दिया ना जहाँ करनी है शादी वहाँ करो, ठीक है। ये तो मतलब एक्सट्रीम होता है, चरम होता है। अब उसने ये तक बोल दिया है, लेकिन ये उससे अभी भी प्यार कर रही हैं, तो ये मतलब चाहती हैं कि मैं उससे शादी करूँ, मेरी शादी हो जाए। एक बात मैं आपको बता दूँ, कड़वा सत्य है, ठीक है। इस सिचुएशन में अगर आपकी शादी हो भी जाए ना, तो आप एक, आप मेरे को एक बात बताओ कि आप मतलब शादी के बाद फिर क्या होगा, उस पर थोड़ा सा सोचना, ठीक है, क्योंकि वो तो आपसे प्यार कर नहीं रहा है, आगे करेगा इसकी पॉसिबिलिटी आपको लग रही है क्या? शायद ना करे, ऐसी ही है, ऐसी ही मतलब पॉसिबिलिटी बनेगी। यहाँ पे क्या है कि जिससे आप प्यार करोगे ना उससे नहीं करना है आपको, जो आपसे प्यार करे उससे करना है शादी। ज़िंदगी में कभी निराश नहीं होगे, ठीक है, हमेशा वो आपसे प्यार करेगा। अब यहाँ पे आप बोलोगे कि भाई चलो मान लो कि वो भी आ, सामने वाला मेरे से प्यार कर रहा है, मैं भी अगर उससे शादी करना चाहता हूँ, वो भी करना चाहता है, तो तो ठीक है कर लो, ठीक है। लेकिन जिससे सिर्फ आप चाहो और वो चाहें ही ना, ठीक है ना, जिससे आप चाहो और वो चाहें ही ना, उससे कभी मत करना, ठीक है। ये बहुत ही बात रिलेवेंट है, ध्यान रखना। दूसरी बात जो है वो है कि ऑलवेज रेडी टू डिस्ट्रॉयड। मैंने यहाँ पे डिस्ट्रॉयड शब्द का यूज पता क्यों किया है? देखो कुछ लोग इस समय जो कुछ लोग हैं वो उनका बोलना है कि चलो परिवार वाले राजी नहीं हो रहे हैं ना, चलो भाग चलते हैं, ठीक है, घर बार छोड़ दो, कोर्ट मैरिज करा लो, जो भी कुछ है, भाग मतलब निकल लो घर पे, घर छोड़ दो। तो वहाँ पे क्या है ना, जैसे मान लो कि आपकी गर्लफ्रेंड बोली कि चलो भाग चलते हैं, या आपका बॉयफ्रेंड बोला चलो भाग चलते हैं, तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपका पार्टनर सेल्फिश है, मैं उसको सेल्फिश बोलूंगा, ये प्यार नहीं है, ये सेल्फनेस है, ठीक है। ये सेल्फिश मतलब सेल्फिश वाला हो गया, स्वार्थी है वो, उसको अपने ज़्यादा कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब कि मेरे को वो चीज़ चाहिए तो चाहिए, वो नहीं मिला तो मैं ख़त्म हो जाऊंगी, डिस्ट्रॉयड हो जाऊंगी, अगर नहीं मिला तो मैं सबको डिस्ट्रॉयड कर दूंगी, ठीक है। तो ये प्यार नहीं है, ये सेल्फिश है, आपको समझना पड़ेगा मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो अगर आप लोग क्या है कि जैसे आप थोड़ा सा इमेजिन करो, आपको जो चीज़ चाहिए वो चीज़ मिल जाए, फिर उसके बाद क्या, यहाँ पे थोड़ा सा एक क्वेश्चन मार्क लगाना, ठीक है। जो चीज़ आपको चाहिए वो चीज़ मिल जाए, फिर उसके बाद क्या होगा, क्या होगा, आपने आपको जो चीज़ चाहिए थी वो चीज़ मिल गई, फिर तो आपकी लाइफ डिसअपॉइंटेड हो गई ना, निराशाजनक हो गई ना पूरी तरीके से, क्योंकि जो चीज़ चाहिए वो मिल गई। अब तो निराशाजनक, हताश, निराश हो जाओगे, वही ऊब होगा और वही लव मैरिज सक्सेस नहीं होती है। एक्चुअली वो लव मैरिज होती ही नहीं है, वो सिर्फ अट्रैक्शन के बेस पे की गई शादी होती है, ठीक है। अट्रैक्शन के बेस पे किसी को पाया जाता है। तो ये दो बातें आप गांठ बांध लो, कभी भी life partner चुनते समय इनका बहुत अच्छे से बारीकी से ध्यान रखना, ठीक है।
तो आज के इस video के माध्यम से ये आपको बताना था। और आप लोगों ने बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स किए थे, पढ़ के दिल खुश हो जाता है कि भाई बहुत जल्दी आपके वन मिलियन सब्सक्राइबर के लिए विश कर रहे हैं आपको, thank you, आप बहुत अच्छा कर रहे हो, मतलब कमाल का यार, मतलब I can't expected कि मैं इतना कुछ कर सकता हूँ या इतना कुछ कर सकता था आपके लिए, या आप ही लोग हो जो किसी को फर्श से अर्श पे उठा के बिठा देते हो, आप ही लोग हो जो मतलब सब कुछ ये आपका ही है, भाई भी ये आपका ही है, चैनल आपका है, सब कुछ आपका ही है, मैं आप लोगों में से ही हूँ, ठीक है। तो बिंदास होकर अपनी प्रॉब्लम भाई के साथ शेयर कर सकते हो। तो good bye and take care.